Hello students, welcome to Winning Quest online classes. आज हम करने वाले political science chapter five, chapter का नाम है डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस। इसका जो ओल्ड सिलेबस के हिसाब से Chapter का नाम था क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेटिक ऑर्डर, जिसका नाम भी बदल गया और उसके कंटेंट में भी जो पहले जो कंटेंट थे वो तो सेम है, उसके साथ कुछ नए कंटेंट को भी ऐड किए गए। तो यहाँ पे हम बेसिकली जो हमारे नए कंटेंट है और जो ओल्ड कंटेंट दोनों को मिला के जो Chapter नया बनाया गया उसका नाम दिया गया डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पिछले क्लास में हमने बताया था, जो लास्ट Chapter हमने कंप्लीट किया था हमने वहीं पे ख़त्म किया था कि 1971 का जब election हुआ था, इंदिरा गांधी जो 1967 अपनी पॉपुलैरिटी खो गई थी, उनके बहुत सारे स्टेट से उनके हाथ से चले गए थे, बट 1971 में उन्होंने दोबारा से अपनी पावर को रिस्टोर कर लिया और जो लोगों को लग रहा था कि जो कांग्रेस पार्टी है उसकी डोमिनेंस ख़त्म हो चुकी है, और दोबारा से उन्होंने दिखा दिया कि ऐसा नहीं है, बल्कि उन्होंने इस पार्टी को री इन्वेंट किया और दोबारा से अपनी जो पावर है उसको रिस्टोर कर लिया है। तो अब उन्होंने उस टाइम पे election में एक बहुत ही पॉपुलर स्लोगन दिया था, गरीबी हटाओ, जिससे लोग बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे और लोगों ने उनके बहुत मतलब सपोर्ट किया था, वोट दिया था। लेकिन ये जो स्लोगन था केवल कहने मात्र के लिए था, रियल में गरीबी हटाओ जैसा कुछ हुआ नहीं, क्योंकि 1971 में जब आपको पता होगा कि इंडिया और पाकिस्तान का वॉर हुआ था, जिसके कारण इकॉनमी काफ़ी क्राइसिस हो गई थी। और आपको पता होगा कि जो 8 मिलियन पीपल थे ईस्ट पाकिस्तान से बॉर्डर पार करके भारत में आ गए थे। भारत की तो खुद ही पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी, इस समय इतने ज़्यादा लोग दूसरे देशों से भाग भाग कर आ रहे थे और इस कारण इंडिया पाकिस्तान का वॉर भी हुआ था। और वॉर के बाद जो यूएस है उसने भारत के बहुत सारे जो एड्स थे, मदद थी, वो बंद कर दी थी। हमारी जो इकोनॉमिक जो क्राइसिस में आ गए थे, बहुत ज़्यादा मानसून फेल होने के कारण हमारा जो प्रोडक्शन है वो गिर गया था, चाहे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हो चाहे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हो। तो जिसके और पूरे देश में, पूरे विश्व भर में जो ऑयल के प्राइसेस थे वो काफ़ी बढ़ गए थे, जिसके कारण जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। सेवन नाइनटीन सेवेंटी थ्री में जो इन्फ्लेशन जो है प्राइस राइज 23% हो गए थे और 1974 में 30% सोचिए कि प्राइसेस राइज हो गए थे। तो आम लोगों के लिए डिससेटिस्फेक्शन होना जाहिर सी बात है। Corruption, inflation, rise, price rises, ये सारी चीज़ें इतनी चरम सीमा पे थी कि लोग जो भी रूलिंग पार्टी थी काफ़ी उससे गुस्से में आ गए थे, जगह जगह प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे। और आपको पता है कि जब भी रूलिंग पार्टी के खिलाफ अगर आम जनता हो जाती है तो उसका एडवांटेज लेने के लिए कौन आता है? अपोजिशन पार्टी। वो हमेशा से ही होता है, ऐसा नहीं है कि वो अब हुआ है, पहले भी होता था और आज भी होता आया है। जैसे अभी कोरोना का पीरियड चल रहा है तो कहीं पे मतलब रूलिंग पार्टी ठीक से काम नहीं कर पाई, क्योंकि आपको पता है कोरोना इतनी बड़ी समस्या थी कि उससे समाधान इतनी आसानी से नहीं किया जा सकता था। लेकिन अपोजिशन ऐसे दिखाते जैसे कि पता नहीं उनके पास कोई अलादीन का चिराग है और वो सारी समस्याओं को एकदम से दूर कर देंगे। बस जनता को बेवकूफ़ बनाया जाता है, जनता इसको समझती नहीं है। तो शुरू से ही ऐसा हमेशा से होता है। तो अब हुआ क्या कि जो प्रोटेस्ट थे वो जगह जगह पे स्टार्ट हो गए थे, अपोजिशन इसका एडवांटेज लेना स्टार्ट हुआ, स्टार्ट कर दिया था। तो ये दो जो प्रोटेस्ट थे स्पेशली गुजरात और बिहार के अंदर, जहाँ पे दोनों ही स्टेट में कांग्रेस की सरकार थी, हुआ ये कि गुजरात के अंदर जो प्रोटेस्ट थे स्टूडेंट ने स्टार्ट किया था, क्योंकि स्टूडेंट्स लोगों की बड़ी समस्या बढ़ गई थी, करप्शन बहुत ज़्यादा था, नेसेसरी चीज़ें थी वो काफ़ी बढ़ गई थी, आम लोगों की जो छोटी छोटी ज़रूरतें थी वो पूरी नहीं हो पा रही थी और इसीलिए जनता में लोगों में गुस्सा था। और इस प्रोटेस्ट को जो सपोर्ट किया अपोजिशन पार्टी के, स्पेशली मोरारजी देसाई, आपने नाम सुना होगा, जैसे मोरारजी देसाई का नाम आता हो तो आपको पीछे का चैप्टर याद आ गया होगा कि इंदिरा गांधी के साथ इनके बहुत कंपटीशन थे। इवन जब शास्त्री जी की डेथ के बाद जब नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर के नाम के लिए सुझाव आया तो उसमें दो बड़े नेता जिसमें कि मोरारजी देसाई और इंदिरा गांधी के बीच में टफ कंपटीशन भी था। फिर आपने देखा कि 1971 में जब इंदिरा गांधी और मोरारजी देसाई में फिर टकराव हुए, इंदिरा गांधी और जो कांग्रेस थे स्प्लिट हो गए थे, एक पुरानी कांग्रेस एक नई कांग्रेस बन गई थी, तो मोरारजी देसाई जो सिंडिकेट नेताओं के साथ चले गए थे। तो काफ़ी आपने नाम इनके पहले भी सुने होंगे, जो अपोजिशन के लीडर थे इंदिरा गांधी के, हमेशा से वो उनके आपस में बनती नहीं है। तो उन्होंने कहा कि जब तक गुजरात में फ्रेश इलेक्शन नहीं होते, वहाँ पे गुजरात में प्रेसिडेंट रूल लागू कर दिया था। तो इस सब के अगेंस्ट मोरारजी देसाई ने आवाज़ उठाई। उनका जब तक यहाँ पे फ्रेश इलेक्शन नहीं होते तब तक वो इनडेफिनेट टाइम के लिए अनशन पे बैठ जाएंगे, फास्ट पे बैठ जाएंगे। तो फाइनली जनता के प्रेशर में वहाँ के सिचुएशन को देखते हुए जून पच्चीस जून तो जून 1975 में वहाँ पे इलेक्शन कराए गए। और इलेक्शन के बाद जैसे कि एक्सपेक्टेड वहाँ पे कांग्रेस की जो सरकार थी उसकी हार हुई और वहाँ पे लोगों को लगा कि अब यहाँ पे फिर से जो सिचुएशन है नॉर्मल हो जाएंगे। जब गुजरात में जो प्रोटेस्ट जनवरी में स्टार्ट हुआ वो प्रोटेस्ट धीरे धीरे बिहार तक पहुँचा और बिहार में भी प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया। वहाँ पे भी स्टूडेंट जो थे फोर फ्रंट पे आ गए। आपको पता है कहीं पे भी जब प्रोटेस्ट होता है तो प्रोटेस्ट के लिए एक पॉपुलर फेस की ज़रूरत होती है। तो वहाँ पे बिहार में बेसिकली जो Jayaprakash narayan, आपको पता होगा बिहार के बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर है, उन्होंने आज़ादी के संघर्ष में गांधी जी के साथ बहुत काम किया है। हालांकि वो नेहरू जी के कैबिनेट में उन्होंने जाने से इनकार कर दिया था, पर गांधी जी के बहुत बड़े फॉलोअर्स थे, गांधी जी को बहुत ज़्यादा मानते थे। और 1955 में ही उन्होंने पॉलिटिक्स को छोड़कर सोशल वर्कर एज बन गए थे। सोशल समाज में जो बुराइयां थी, जो एविल्स थे, उनको मतलब रिमूव करने में अपना पूरा काम सोशल सर्विसेज में उन्होंने लगा दिया था। तो स्टूडेंट के बहुत ज़्यादा प्रेशर करने पर Jayaprakash narayan जी ने कहा कि इस मूवमेंट से जुड़ने के लिए वो तैयार है, लेकिन उनके दो कंडीशन है। कंडीशन ये है कि पहले तो भैया जो भी मूवमेंट है पूरी तरह से नॉन वायलेंस होना चाहिए, क्योंकि कब वो नेहरू वो गांधी जी के काफ़ी फॉलोअर्स थे, सपोर्टर थे, तो वायलेंस को कभी भी प्रमोट नहीं करते थे। और दूसरा उन्होंने ये कहा था कि ये जो प्रोटेस्ट है केवल बिहार तक सीमित नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर तुम सच में प्रोटेस्ट चाहते हो, सच में देश में बदलाव चाहते हो, डेमोक्रेसी को बचाना चाहते हो, तो एक राज्य में क्यों, एक स्टेट में ही क्यों, ठीक है। तुम्हें इस प्रोटेस्ट को हर एक इंडिया के हर एक कोने तक पहुंचाना होगा, इसको मास मूवमेंट बनाना पड़ेगा, इसमें पूरी दुनिया, पूरे जो इंडिया के लोग हैं उसको इसमें जोड़ना पड़ेगा, तो ही इस मूवमेंट की सच में सक्सेस हो सकती है। इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकल रिफॉर्म की ज़रूरत है यहाँ पे। और इन शर्तों के साथ वो Jayaprakash narayan इस प्रोटेस्ट में जुड़ गए। अब इतने बड़े नेता के जुड़ने के साथ पूरा बिहार में मूवमेंट बहुत तेज़ी से फैला। और उसके बाद जो Jayaprakash narayan जी ने जो भी उन्होंने मतलब जो रेलवे के एम्प्लॉय थे उनको उन्होंने रिक्वेस्ट मतलब उनको उन्होंने आग्रह किया कि आप स्ट्राइक पे जाइए और जब आप स्ट्राइक करेंगे, अगर जन सर, जनता जितना ज़्यादा प्रेशर सरकार पे डालेगी उतना ही क्या होगा कि जनता की बात को उतना ज़्यादा सुना जाएगा। और उन्होंने एक पार्लियामेंट तक एक रैली निकाली जो उस टाइम की सबसे बड़ी रैली थी। ऑपोजिशन देखते ही देखते इस रैली को उन्होंने सपोर्ट किया और सभी Jayaprakash narayan को एक अल्टरनेट, इंदिरा गांधी के अल्टरनेट नेता के रूप में देखने लगे। और जितने भी नॉन कांग्रेस पार्टी थी, चाहे वो कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन जो ओल्ड पार्टी थी जिसमें सिंडिकेट के नेता थे, चाहे जनसंघ थे, जो भी सोशलिस्ट पार्टी थे, सभी ने Jayaprakash narayan के इस काम को बहुत सपोर्ट किया। लेकिन इसके बावजूद जो बिहार के मतलब मंत्री थे उन्होंने रिज़ाइन करने से मना कर दिया और इंदिरा गांधी ने लोगों के प्रोटेस्ट को देखा कि इसमें जो अपोजिशन है वो पर्सनल अपने बेनिफिट के लिए इस तरह से प्रोटेस्ट को बढ़ावा दे रही है। तो यहाँ पे बेसिकली गुजरात और बिहार का जो एक प्रोटेस्ट था वो एक बहुत बड़ा रीज़न था। दूसरा, इस टाइम पे एक और बड़ी घटना हुई 1973 के आसपास। आपको पता होगा कन्फ्लिक्ट विद जुडिशरी, यानी कि आपको पता होगा सरकार के तीन अंग है, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी। तो जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव है वो आपस में मिलकर काम करते हैं, पर जुडिशरी शुरू से इंडिपेंडेंट रखा गया है ताकि उसमें सरकार और जुडिशरी के बीच में कोई कन्फ्लिक्ट या मतभेद ना हो। लेकिन ये पहली बार ऐसा देखने को मिला कि जो सरकार है, जो रूलिंग पार्टी है और जो जुडिशरी, उनके बीच में कन्फ्लिक्ट हुआ। कन्फ्लिक्ट का रीज़न ये था कि आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि कोई भी जो गवर्नमेंट है वो जो फंडामेंटल राइट में उसमें किस तरह की कमी नहीं कर सकती, कोई भी ऐसा अमेंडमेंट नहीं ला सकती जिससे कि फंडामेंटल राइट को कर्टेल किया जाए, उसमें कमी किया जाए, और साथ ही साथ जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर उसमें चेंज नहीं किया जा सकते। तो आपको पता होगा 1973 में केशवानंद भारती ने इस केस को मतलब जीता था, चैलेंज किया था, और उसके डिसीजन के बाद 1973 में जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का पोस्ट वैकेंट हो गया तो उसके election में उनके अपॉइंटमेंट में होता क्या है कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनते सीनियरिटी के बेसिस बनाया जाता है कि जो ज़्यादा एक्सपीरियंस होते हैं, जो ज़्यादा सीनियर, अ, जजेस होते हैं उनको अपॉइंट किया जाता है। लेकिन उस टाइम पे उस जो रूलिंग पार्टी है, तीन मेन जजेस थे, उनको साइडलाइन करके ए एन रॉय को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया था। तो पहली बार देखा गया था किस तरह से जो गवर्नमेंट है, जो एग्जीक्यूटिव गवर्नमेंट है, वो जुडिशरी के काम में इंटरफेयर कर रही है और जो कॉन्स्टिट्यूशन इंटरप्रिटेशन है और जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है एक साथ मिक्सअप हो गया है। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब देखने को मिला, इस तरह कन्फ्लिक्ट, इस तरह के जो टकराव है पहली बार देश में देखने को मिला। तो दो चीज़ें यहाँ पे तुमने पढ़ा, एक तो प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे कांग्रेस के खिलाफ और दूसरा कांग्रेस की सरकार का जो जुडिशरी के साथ पहली बार कन्फ्लिक्ट हुआ था। कभी इससे पहले रूलिंग पार्टी और जुडिशरी में इस तरह कन्फ्लिक्ट देखने को नहीं मिले थे। तीसरा, उसी सिचुएशन में 12 जून 1975 की बात है।
कि जो इलाहाबाद के जो हाई कोर्ट है, उन्होंने इंदिरा गांधी के जो इलेक्शन थे 1971 को उसको इनवैलिड करार दिया, क्योंकि आपको पता होगा इंदिरा गांधी के जो अपोजिट जो खड़े हुए थे 1971 के इलेक्शन में सोशलिस्ट पार्टी के राज नारायण, उन्होंने इस मतलब इलेक्शन की जो भी रिजल्ट आया था रिजल्ट को कोर्ट में चैलेंज किया था और उन्होंने इस पर एलिगेशन लगाई थी कि इंदिरा गांधी ने जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, गवर्नमेंट सर्वेंट है, उनको अपने कैंपेन के लिए इलेक्शन में अपने लिए इसको यूज़ किया था। आपको पता होगा कि जब इलेक्शन की डेट डिक्लेयर हो जाते हैं तो उसके बाद जो भी रूलिंग पार्टी होती है वो जो भी, चाहे वो उनके सरकार के जो सरकारी व्हीकल्स हो, जो भी सरकारी एम्प्लॉय हो, उनके आप पर्सनल बेनिफिट के लिए, अपने इलेक्शन के लिए आप उनको इस्तेमाल नहीं कर सकते। पर इंदिरा गांधी ने ऐसा किया था, उन्होंने एलिगेशन लगाया था और जिसके कारण हाई कोर्ट ने उन्हें कहा था कि ये एज अ एमपी नहीं रह सकती और उन्हें अपने पोस्ट छोड़ना पड़ेगा विद इन सिक्स मंथ के अंदर, जब तक दोबारा फ्रेश इलेक्शन नहीं होते। ये कोर्ट जो मुद्दा कोर्ट तक पहुंचा, कोर्ट ने इसको पार्शल स्टे पे रखा और उन्होंने कहा कि मतलब वो एमपी तो रह सकती है लेकिन जो भी पार्लियामेंट की प्रोसीड्स है उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकती। तो ये चीज़, और जितने भी लोग थे, आम लोग थे, वो कांग्रेस के खिलाफ हो गए थे। तो पूरा जो माहौल था वो कांग्रेस के अगेंस्ट दिख रहा था, चाहे वो आम जनता हो, चाहे वो पॉलिटिकल लीडर हो, चाहे वो जुडिशरी के लोग हो, हर तरफ उनके खिलाफ लोग मतलब दिख रहे थे। तो अब इंदिरा गांधी के पास ऑप्शन क्या था, तो उन्होंने क्या करा कि आपको पता होगा कि आर्टिकल 52 के तहत ये प्रोविज़न है कि अगर देश में कोई इंटरनल डिस्टर्बेंस हो जाए तो सरकार को ये अधिकार होता है कि वो emergency को डिक्लेयर कर दिया जाता है। और इंदिरा गांधी ने इसी आर्टिकल को यूज़ करके emergency डिक्लेयर कर दिया। 25 जून 1975 को मिडनाइट उन्होंने क्या करा, देश में emergency डिक्लेयर करा दिया। उस टाइम के जो भी प्रेसिडेंट थे फारूकुद्दीन, उनके सहमति से उनको मतलब उन्होंने रिकमेंडेशन से, इंदिरा गांधी की रिकमेंडेशन से प्रेसिडेंट ने वहाँ पे देश में प्रेसिडेंट रूल यानी कि emergency डिक्लेयर कर दिया। अब आपको पता होगा कि emergency में होता क्या है। emergency में बेसिकली होता क्या है कि हमारे यहाँ पे जो भी फेडरलिज्म ऑफ गवर्नमेंट है, यानी कि पावर्स अलग अलग लेवल पे जो डिवाइडेड है, जैसे कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, कुछ पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है, कुछ पावर लोकल गवर्नमेंट के पास है, तो वो सारे सस्पेंड कर दिए जाते हैं, ख़त्म कर दिए जाते हैं और सारी पावर जो कंसंट्रेशन है किसके पास आ जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में आ जाती है। जो भी फंडामेंटल राइट्स होते हैं लोगों को सस्पेंड किए जाते हैं। तो इस तरह से बेसिकली emergency देश में लग गई थी। रात को 12 बजे डिक्लेयर कर दिया, जो भी न्यूज़पेपर थे, प्रेस थे, उनको मतलब इलेक्ट्रिसिटी काट दी गई थी और सुबह छः बजे उन्होंने कैबिनेट की मीटिंग बुलाई। तो ये जो देश, ये दिन है, ये हमारे इतिहास का पता ना आपको ब्लैक मार्क ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है कि 25 जून 1975 पहली बार देश में emergency डिक्लेयर हुआ था। तो ये डेट आपको याद रखना है, वन मार्क्स में आ सकते हैं, एमसीक्यू में आ सकते हैं, तो इस डेट को आपको नहीं भूलना है। कौन सा डेट था? 25 जून 1975 वो रात थी कि जब देश में emergency डिक्लेयर कर दिया गया था।
अब आपको पता है emergency जब डिक्लेयर किया गया तो उसके कॉन्सिक्वेंस क्या हुए, उसके प्रभाव क्या हुए। जब देश में emergency होता है तो क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। सबसे पहले कि जितने भी प्रोटेस्ट और स्ट्राइक होता है उसको बैन कर दिया जाता है, यानी कि अब कोई भी आम जनता सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट या स्ट्राइक नहीं कर सकती। दूसरा उन्होंने क्या किया था कि जितने भी अपोजिशन लीडर थे, वर्कर्स थे, सभी को जेल में डाल दिया। जितने भी मतलब प्रेस थे उन पर सेंसरशिप लगा दी थी। सेंसरशिप का मतलब होता है कि अब कुछ भी पब्लिश करने से पहले कोई भी मीडिया हाउसेज या न्यूज़पेपर में कुछ भी पब्लिश करने से पहले सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी, सरकार जो भी मतलब चाहेंगी वही चीज़ पब्लिश होगी। बहुत सारे न्यूज़पेपर ने इसका प्रोटेस्ट किया, जो स्टेटमेंट न्यूज़पेपर थे, इंडियन एक्सप्रेस थे, उन्होंने इस प्रोटेस्ट में, उस नाराज़गी में उन्होंने अपने बैंक खाली छोड़ दिए। बहुत सारे जो मैगज़ीन थे, मेन स्ट्रीम सेमिनार, उन्होंने अपने प्रेस ही बंद कर दिए। जर्नलिज्म को बहुत ज़्यादा मात्रा में मतलब जो भी अगेंस्ट लिखता था emergency के ख़िलाफ़ उसको जेल में डाल दिया गया। और कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे अमेंडमेंट किए गए, जैसे कि प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और जो प्राइम मिनिस्टर है उनके election को कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। जो ड्यूरेशन ऑफ लेजिस्लेचर है उसको बढ़ाकर पाँच से छः साल करते हैं। क्या ये केवल emergency के नहीं था, वो मतलब परमानेंट ही उन्होंने कर दिया था। यानी कि पहले पाँच साल में election होते थे, अब छः साल में election को उन्होंने पोस्टपोन कर दिया था, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अभी जो करंट सिचुएशन है वो उनके फेवर में नहीं है, उनके समर्थन में नहीं है। बाय the time अगर धीरे धीरे जनता की मेमोरी बहुत ख़राब होती है, वो बहुत जल्दी भूल जाती है, तो मे बी जब सिचुएशन नॉर्मल हो जाए तो उसका एडवांटेज उनको मिल सकता है। ये सब सोच के उन्होंने पर्सनल बेनिफिट के लिए ये सारे अमेंडमेंट इन्होंने कर दिए। तो क्वेश्चन ये है कि क्या जो emergency है, क्या देश में सच में emergency की ज़रूरत थी, या इंदिरा गांधी ने अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए, पर्सनल एडवांटेज के लिए अपने पावर का मिसयूज़ किया? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। आपको पता होगा कि आर्टिकल में क्लियर लिखा हुआ है, आर्टिकल 352 में, कि इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण emergency लगाया जा सकता है, लेकिन देश में कभी भी 1975 से पहले emergency नहीं लगाया गया। लेकिन जो उस टाइम पे गवर्नमेंट थी, कांग्रेस की सरकार थी, उन्होंने इसमें आर्गूमेंट दिया और कहा कि हर बार जो अपोजिशन पार्टी है वो सरकार को टारगेट करती है, सरकार को काम नहीं करने देती है, जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं और ऐसे में सरकार के लिए काम करना बहुत मुश्किल हो गया है। सरकार को जो सारा अपनी एनर्जी होती है वो किस पे फोकस करना पड़ता है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए सरकार की जो पॉलिसी है, प्रोग्राम्स है, वेलफेयर के जो भी फंक्शंस है वो ठीक से हो नहीं पा रहे हैं। जो अपोजिशन है उनको अननेसेसरी एक्स्ट्रा मतलब पार्लियामेंट्री उनको पावर नहीं मिल सकता कि हर टाइम वो सरकार को जो भी इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसको टारगेट करते रहे, उनको फ्री होने फ्री होकर काम करने दिया जाए। और इस तरह से बार बार प्रोटेस्ट करने से डिस्टर्बेंस होती है, रूटीन के जो काम है, जो एडमिनिस्ट्रेशन टास्क है उसमें बाधाएँ आती है। इसको कई पॉलिटिकल पार्टी ने सपोर्ट भी किया, स्पेशली सीपीआई ने, उन्होंने emergency को सपोर्ट किया।
और हालांकि बाद में उन्होंने अपनी इस गलती को माना और ये भी कहा कि जो emergency को सपोर्ट करना वो उनकी बहुत बड़ी भूल थी, बहुत बड़ी गलती थी उनकी। लेकिन जो इसके क्रिटिक्स थे उन्होंने इसका कहा कि जो emergency है कभी भी हम उसको अच्छा नहीं कह सकते, ये black mark of history, history का बहुत काला इतिहास इसे कहा जाता है। केवल आप अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए देश को आप इतनी परेशानी में नहीं झोंक सकते। और बहुत सारे उन पर क्वेश्चंस उठाए गए, जैसे कि उन्होंने जो प्रिवेंटिव डिटेंशन का उन्होंने बहुत ही एक्सटेंसिव यूज़ किया। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होते हैं वो आपके लिए जानना जरूरी है। इसमें होता क्या है कि इस लॉ के अंतर्गत अगर किसी भी मतलब पुलिस को या शक मात्र होता है कि ये पर्सन क्राइम कर सकता है या देश में वायलेंस फैला सकता है, ऐसा केवल शक होता है, ऐसा एक्चुअल में उसने काम किया हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, केवल उसके शक मात्र पे उसको अरेस्ट कर लिया जाता है और उसको किसी भी तरह के को ना तो उसको छः महीने की सज़ा उसको दी जाती है, एक साल की सज़ा हो सकती है, लेकिन उसको कोई भी मतलब उसको अधिकार नहीं होते कि वो मतलब इस पर अपील कर सके, क्योंकि emergency है, आप अपने जो फंडामेंटल राइट है आपको सस्पेंड कर दिया गया है, लेकिन आप कोर्ट में नहीं जा सकते अपने फंडामेंटल राइट के लिए, क्योंकि emergency में सारे जो फंडामेंटल राइट होते हैं उसको ख़त्म कर दिए जाते हैं, लोगों के, आम लोगों के जो अधिकार होते हैं अधिकारों को छीन लिया जाता है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर सिंस इंडिपेंडेंस, जो हमारे आज़ादी के टाइम से ही हमें हम प्रोटेस्ट करने का और सरकार के खिलाफ बोलने का सभी को अधिकार है, तो इसमें कोई नई चीज़ तो हुई नहीं देश में। साथ ही उन्होंने कहा जो गुजरात और बिहार का प्रोटेस्ट था वो पूरी तरह से नॉन वायलेंस था, पीसफुल था, और इवन जो उस टाइम पे होम मिनिस्टर थे उन्होंने भी इस तरह कोई कंसर्न या कोई चिंता नहीं जताई थी कि देश में इतने बुरे सिचुएशन आ रहे हैं। अगर प्रोटेस्ट या कोई भी चीज़ अगर ज़्यादा ही हो रही थी तो आपके पास रूटीन के बहुत सारे पावर होते, उनका आप इस्तेमाल कर सकते थे कि देश में emergency सडनली लगाना और उसके emergency का मिसयूज़ करना, पावर का दुरुपयोग करना, ये कोई दलील नहीं हो सकती, कभी भी emergency को सही आप ठहरा नहीं सकते। तो जो इसको जो क्रिटिक्स थे, जो emergency को उन्होंने बहुत ही ज़्यादा निगेटिव लिया था, उनकी ये दलील थी। अब बेसिकली ये है कि emergency के दौरान हुआ क्या, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि emergency के दौरान ऐसी घटना हुई कि जिसने आज तक लोगों को रोंगटे खड़े हो जाते कुछ लोगों के, स्पेशली जो नॉर्थ इंडिया के लोग हैं उनका जो एक्सपीरियंस था emergency को लेके बहुत बैड एक्सपीरियंस था, बहुत बुरा एक्सपीरियंस था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम emergency के दौरान क्या हुआ। सबसे पहले कि इंदिरा गांधी ने, आपको पता है कि सभी फंडामेंटल राइट्स सब कुछ ख़त्म कर दिए थे। अब उन्होंने अपने इमेज को इम्प्रूव करने के लिए फटाफट से उन्होंने क्या करा कि उन्होंने ट्वेंटी पॉइंट्स प्रोग्राम को लॉन्च करने की उन्होंने वो कर दी, अनाउंसमेंट कर दी, घोषणा कर दी कि अब जो भी लोगों के वेलफेयर के जो प्रोग्राम हैं जो पहले नहीं हो पा रहे थे, और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि अब जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको रिस्टोर किया जाएगा और जो भी गरीब जो प्रो पीपल प्रोग्राम्स हैं, वेलफेयर जो पॉलिसी है उसको अब ठीक से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। उन्होंने ट्वेंटी पॉइंट्स प्रोग्राम को लॉन्च किए जिसमें लैंड रिफॉर्म, लैंड डिस्ट्रीब्यूशन।
review of agriculture wages और साथ ही साथ worker as a management participation, इस तरह के प्रोग्राम्स उन्होंने लॉन्च किए आम लोगों को खुश करने के लिए, गरीबों को दिखाने के लिए कि वो उनकी कितनी केयर करते हैं, उस चिंता करते हैं और देश के सिचुएशन को ठीक करने के लिए emergency सच में ज़रूरत थी। कुछ जो लोग थे, स्पेशली जो भी अर्बन मिडिल क्लास लोग थे, जो प्रो पीपल, जो रूरल गरीब लोग थे, उन्होंने भी सोचा कि अब emergency के बाद लगने के बाद देश में जो वेलफेयर के काम जो पोस्टपोन हो गए थे अब वो फिर से लगेंगे, देश में वेलफेयर होगा, विकास होगा, जो भी सरकार ने प्रोमिसेस किए थे अब सरकार सारे प्रोमिसेस को पूरी करेगी। लेकिन जो क्रिटिक्स थे उन्होंने साफ कहा कि सरकार ने जो पुराने वादे हैं उसको तो पूरा किया नहीं, अब क्या विश्वास है कि अब जो नए वादे हैं वो भी पूरे होंगे या नहीं होंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह से सरकार ने जो अपने पावर का मिसयूज़ किया है वो बहुत गलत चीज़ है। उस टाइम पे 676 अपोजिशन लीडर थे, 1,11,000 से भी ज़्यादा लोगों को मतलब जेल में डाल दिया गया था, जर्नलिस्ट को जेल में डाल दिया गया था। और साथ ही साथ उन्होंने जो भी emergency के दौरान सिचुएशन को बहुत ही उन्होंने ख़राब कर दिया था और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनके पास कोई पोजीशन नहीं थी, कोई पावर नहीं था, लेकिन फिर भी वो एडमिनिस्ट्रेशन में पावर को होल्ड किए हुए थे। स्पेशली जो इंदिरा गांधी के बेटे संजय गांधी थे, उसमें उस टाइम पे कस्टडियन डेथ, टॉर्चर, जो फोर्सफुल स्टरलाइजेशन, ये सब चीज़ें नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा ही मतलब बड़े लेवल पे हो रहा था। आम लोगों की ज़िंदगी थी काफ़ी दिक्कत हो गई थी। आपको पता होगा emergency के बाद जब 1977 में जो शाह कमीशन बैठ मतलब बनी थी emergency को देखने के लिए क्या देश में क्यों emergency लागू किया गया, तो उस कमेटी में ये भी दिखाया गया था कि जो भी दिल्ली पावर सप्लाई के जो जनरल मैनेजर हैं उनको लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट जनरल जो दिल्ली के हैं उनसे वर्बल उन्हें ऑर्डर मिला था कि जितने भी मीडिया हाउसेज है, प्रेस है, सबकी रातों रात बिजली काट दी जाए और उसके दो दिन के बाद उनको दिया गया, तब तक प्रेस पे सेंसरशिप लग गए थे ताकि सरकार की जो काम है, सरकार की जो गलत पॉलिसी है उसको लोगों तक पहुंचने से रोकने के लिए। तो ये सब देखा गया कि emergency के दौरान आम लोगों के साथ कितना बुरा हुआ। कस्टडी में कई लोगों की डेथ हो गई जिनके कोई रिकॉर्ड नहीं रखे गए, उनको बहुत टॉर्चर किया गया, अपोजिशन लीडर को बिना किसी वजह के उनको जेल में रखा गया। तो ये सारी चीज़ें जो emergency के दौरान सरकार ने की है। अब हुआ क्या कि emergency के बाद देश में बहुत चीज़ें बदल गई, यानी कि हमने emergency से सीखा क्या। तो emergency के बाद कुछ अमेंडमेंट भी किए, आम लोगों में भी परिवर्तन आया, देश में भी परिवर्तन आया। तो वो emergency से हमने क्या सबक ली वो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने emergency से ये सबक ली कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चीज़ों को रेक्टिफाइड किया गया कि emergency केवल और केवल सिर्फ हम कह देंगे कि इंटरनल डिस्टर्बेंस और देश में और emergency लागू कर देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। केवल इंटरनल emergency तभी लागू होगी जब आर्म्ड रिबिलियन हो जाए, यानी कि एक आर्मी अगर विद्रोह कर दे सरकार के अगेंस्ट हो जाए तो emergency लागू किया जा सकता है सरकार के द्वारा। और साथ ही साथ उसमें जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उनकी रिटर्न कंसेंट होगी तो ही जो प्रेसिडेंट है वो emergency डिक्लेयर देश में कर सकते हैं।
दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग हैं emergency के बाद काफ़ी अवेयर हुए सिविल लिबर्टी को लेकर, ताकि और भी इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन है वो भी मतलब इस बारे में आए, सामने आए और उन्होंने इसको एक मुद्दा बनाया कि सिविल लिबर्टी और कौन जो कोर्ट है उन्होंने भी देखा किस तरह से emergency के दौरान आम लोगों को बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया, फंडा राइट मेंटल राइट को सस्पेंड किया गया, बिना वजह जो लोगों को जेल में डाला गया, कस्टडी में रखा गया, कस्टडी में डेथ हुई लोगों की। तो इस चीज़ों के खिलाफ भी नए नए कानून बने, आवाज़ उठे। और साथ ही साथ ये भी देखा गया कि मेंटेन करने की ज़रूरत है दोनों जो भी अपोजिशन पार्टी और जो रूलिंग पार्टी उनके बीच में एक बैलेंस कर बनाने की ज़रूरत है ताकि रूलिंग पार्टी ठीक से काम भी कर सके और अपोजिशन अपनी बात को शांति से रख भी सके। तो दोनों के बीच में किस तरह से मेंटेन किया जाए, रिलेशन को, पावर को बैलेंस किया जाए। तो ये सब चीज़ें हमने emergency के दौरान बेसिकली देखने को मिला। अब आपको बताया कि 25 जून 1975 को emergency डिक्लेयर किया गया। 18 महीने तक देश में सिचुएशन इतने ख़राब रहे। 18 महीने के बाद emergency ख़त्म हुई। जितने भी अपोजिशन के नेता थे, वर्कर थे, सभी को जेल से निकाला गया। अब देश में मार्च 1977 में election की डेट डिक्लेयर हुई। जो अपोजिशन थे उनके पास टाइम बहुत कम था, उनको सारे काम करने थे, बट उन्होंने emergency के दौरान ही जितने भी नॉन कांग्रेस पार्टी थे सब एक साथ मिल गए थे। उन्होंने एक पार्टी बनाई थी जनता पार्टी, और उसको जो लीड कर रहे थे वो कौन कर रहे थे, Jayaprakash narayan कर रहे थे। कुछ लोग कांग्रेस के भी थे जो भी emergency से खुश नहीं थे, उन्हें लग रहा था कि सरकार emergency को नहीं लागू करना चाहिए था। उन्होंने कांग्रेस को छोड़कर अपनी एक पार्टी बनाई थी कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी, लेकिन बाद में वो भी जनता पार्टी के साथ मिल गए थे। और जब election हुआ तो election का जो रिज़ल्ट था काफ़ी शॉकिंग था। और उन्होंने जो अपोजिशन ने इसको जो मुद्दा बनाया बेसिकली वो emergency को ही मुद्दा बनाया। और उनका स्लोगन क्या था, सेव डेमोक्रेसी, यानी कि किस तरह से इंदिरा गांधी अनडेमोक्रेटिक वे में रूल कर रही थी, डिक्टेटरशिप चला रही थी। उन्होंने अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए देश में emergency जैसी सिचुएशन लागू कर दिया, आम लोगों के फंडामेंटल राइट सस्पेंड कर दिया, प्रेस में सेंसरशिप लगा दी, कस्टडी डेथ हुए, मतलब बहुत वर्स से भी वर्स सिचुएशन देश में हो गए थे। इसको उन्होंने बहुत बड़ा मुद्दा बनाया, आम लोगों तक पहुंचाया। और स्लोगन जो था वो सेव डेमोक्रेसी, यानी कि हमें लोकतंत्र को बचाना ही पड़ेगा, लोकतंत्र को बचाने का उन्होंने स्लोगन बनाया। और वैसे ही हुआ जैसा रिजल्ट लोगों ने सोच, मतलब आम लोगों ने जो है कांग्रेस के खिलाफ बहुत ही गुस्सा दिखा, स्पेशल नॉर्थ जो भी इंडिया उनके अंदर कांग्रेस की इसमें बहुत बुरी तरह से हार हुई, वन फिफ्टी फाइव इसको सीट मिले। और 1952 के बाद पहली बार एक ऐसा था कि लोकसभा election में कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई थी, यानी कि अपनी सरकार नहीं बना पाई थी।
और जनता पार्टी जो है और उसके जो भी अलायंस थे, जो भी उसके गठबंधन में थे, टोटल उसको तीन सौ तीन, तीन सौ तीस सीटें मिली। अकेले जनता पार्टी को 295 सीट मिले, क्लियर मेजोरिटी से सरकार बनी। और कांग्रेस पार्टी का इतना बुरा हाल हुआ कि सोचो कि इंदिरा गांधी जो कि इतनी बड़ी नेता थी, कांग्रेस पार्टी की इतनी पॉपुलर नेता थी, वो खुद अपनी सीट तक नहीं बचा पाई। और रायबरेली जो उनका गढ़ कहा जाता है, जो उनका घर कहा जाता है, वहाँ से बुरी तरह से वो हार गई थी। उनका खुद का बेटा अमेठी से संजय गांधी हार गया था। यानी कि आप समझ सकते हो कि आप मान लो कि आज कोई नरेंद्र मोदी को कोई हरा दे, उतनी ही बड़ी बात थी कि उस टाइम पे इंदिरा गांधी को किसी ने हरा दिया था। यानी कि जनता ने दिखा दिया था पावर कि आप अपनी मनमानी नहीं कर सकते, आप डेमोक्रेसी में आप अपनी पावर का मिसयूज़ नहीं कर सकते, आप जनता के साथ ही आपको रहना पड़ेगा, जनता की बात को आपको सुनना ही पड़ेगा। आप जनता के एस्पिरेशन से, उनके बातों से आप भाग नहीं सकते, आप उनकी जो भी उनकी चाह है आप उनको दबा नहीं सकते। इस इलेक्शन में ये देखने को मिला। तो आपको पता है जनता पार्टी की जीत हुई, उनकी सरकार बनी, लेकिन सरकार बनाने के लिए फिर जनता पार्टी में एक बहुत टफ कंपटीशन होने लगा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की ज़रूरत थी नहीं कि जो सभी करता धरता इंदिरा गांधी थी, यहाँ पे इंटरनल डेमोक्रेसी थी, अलग अलग पार्टी के लोग थे। तो तीन लोगों के बीच में बेसिकली प्राइम मिनिस्टर के लिए कंपटीशन आया, जिसमें मोरारजी देसाई थे, चरण सिंह जो कि किसानों के बहुत पॉपुलर नेता थे, जगजीवन राम थे। लेकिन फाइनली जो मोरारजी देसाई को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, लेकिन बाकी जो दूसरे लोग थे वो पावर स्ट्रगल करते रहे। और 18 महीने के अंदर ही जो मोरारजी देसाई की सरकार माइनॉरिटी में आ गई। और दूसरी बात कि जनता पार्टी के पास किसी तरह की कोई पॉलिसी नहीं थी, कोई डायरेक्शन नहीं था, कोई स्ट्रेटजी नहीं थी कि जिस तरह कांग्रेस पार्टी के पास थी, इसीलिए जनता का जो भरोसा था वो जीत नहीं पा रही थी। कोई ऐसी इनिशिएटिव प्रोग्राम्स नहीं ला रही थी जो भी मतलब जो जनता को उन पे भरोसा दिलाए, ट्रस्ट दिलाए। तो इसीलिए धीरे धीरे क्या हुआ, जनता थी वो जो अनस्टेबल गवर्नमेंट थी उनसे परेशान हो जा रही थी। और जो सोच के जनता पार्टी को जिताया था, जनता पार्टी उस उस एक्सपेक्टेशन पे खड़ी नहीं उतरी। और 18 महीने के अंदर ही आपस में पार्टी में जो भी बड़े बड़े नेता थे उनके बीच में टकराव स्टार्ट हो गए। और 18 महीने के अंदर जो मोरारजी देसाई थी उनकी सरकार माइनॉरिटी में आ गई। और दूसरी तरफ जो जगजीवन राम थे उनको कांग्रेस ने कहा कि हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे, कुछ महीने उनकी सरकार भी चली, लेकिन कांग्रेस का नेचर पता ही है आपको कि वो सपोर्ट का सहारा दे देते हैं और बीच में जब चाहे अपने समर्थन छीन लेते हैं। तो वही काम उन्होंने किया। फिर से देश में 1980 में फिर से इलेक्शन हुए, यानी कि सरकार इतनी लोग मिलके उन्होंने इलेक्शन लड़ा, जनता ने सपोर्ट किया, इंदिरा गांधी जैसे दिग्गज नेता को भी हरा दिया, लेकिन सरकार पाँच साल भी टर्म को कंप्लीट नहीं कर पाई और 1980 में फिर से इलेक्शन हुए। अब जनता को समझ में आ गया था कि कांग्रेस पार्टी ही उन्हें एक स्टेबल गवर्नमेंट दे सकती है, उन्हें एक पॉलिसी, स्ट्रेटजी, डेवलपमेंट का जो प्रोग्राम है वो कांग्रेस पार्टी से ही उन्हें मिल सकती है, उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वही पूरा कर सकती है। और इसीलिए फिर से एक बार कांग्रेस पार्टी की बड़ी जीत हुई, 350 सीट मिले जो बहुत बड़ी जीत थी और कांग्रेस फिर से सत्ता में वापस आ गई।
तो जो अपोजिशन के पास कोई आइडियोलॉजी नहीं थी, कोई उनके पास प्रिंसिपल नहीं थे, कोई डायरेक्शन नहीं थे, कोई एक सीनियर ऐसे लीडर नहीं थे जो सभी चीज़ों को, सभी टेंशन को, सभी कन्फ्लिक्ट को, सभी फैक्शनिस्ट को मैनेज कर सके, जिसका एडवांटेज फिर से कांग्रेस को मिला और कांग्रेस एक बार फिर से दोबारा से उन्होंने सत्ता हासिल कर लिया emergency के बाद भी, क्योंकि आम जनता को समझ आ गया था कि अगर स्टेबल गवर्नमेंट का मतलब है कांग्रेस पार्टी, और इसीलिए इस बार जो है उन्होंने कांग्रेस पार्टी को फिर से सत्ता में वापस लाने का निश्चय किया और कांग्रेस पार्टी फिर से सत्ता में आ गई। लेकिन इंदिरा गांधी जो है अब वो समझ चुकी थी कि जनता में आप डिक्टेटरशिप नहीं चला सकते, डेमोक्रेसी है। अब उन्होंने अपनी पार्टी में कुछ बदलने का भी प्रोग्राम किया, उन्होंने बहुत सारे गरीबों के वेलफेयर के प्रोग्राम्स लॉन्च किए, आम जनता का विश्वास जीतने के लिए, उनके उनके बीच में काम करने के लिए उन्होंने अपनी इमेज को इम्प्रूव करने के लिए पूरी कोशिश करना स्टार्ट कर दिया। तो ये पूरा emergency का Chapter था। हमने देखा emergency किस तरह से देश में लागू किया गया, पर्सनल बेनिफिट के लिए देश को नुकसान पहुंचाया गया, जनता ने कोशिश भी की, सरकार को हटाया भी, लेकिन कुछ ही टाइम के बाद एक सशक्त, कहते हैं ना, एक मजबूत ऑपोजिशन ना होने के कारण फिर से कांग्रेस पार्टी रूल में आ गई। तो यहाँ तक जो हमारा जो कंटेंट है वो ओल्ड सिलेबस के हिसाब से भी था, तो कुछ नई चीज़ें जो है जिसमें कि बेसिकली हम बात करेंगे Jayaprakash narayan जो टोटल रेवोल्यूशन का उन्होंने दिया था, दीनदयाल उपाध्याय, इन सब के बारे में हम सेपरेट एक वीडियो बनाया मैंने, उसमें हम नए कंटेंट को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो thank you, मेरा टॉपिक यही भी खत्म होता है। आगे के जो भी मेरे Chapter आएगा उसके लिए आप मेरी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। Thank you.